हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज मैंने ये लुक क्रिएट किया है, ये मैंने पार्टी मेकअप लुक क्रिएट किया है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मैंने ये लुक कैसे क्रिएट किया है तो वीडियो को पूरा देखिएगा। और हाँ, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलना, क्योंकि फोर मंथ बाद मैंने अपने चैनल पर कोई वीडियो डाली है। सो प्लीज़ इसे पूरा देखिएगा और मुझे सपोर्ट करिएगा। तो सबसे पहले मैंने अपनी स्किन को पहले अच्छे से वाइप कर लिया है। उसी के बाद मैंने यहाँ पे वाव का मैंने यहाँ पे रोज़ टोनर यूज़ किया है। उसी के बाद मैंने यहाँ पे वाव का ही मैंने यहाँ पे जो फेस सीरम है वो यूज़ किया है। उसी के बाद मैंने ना प्राइमर भी लगा लिया था, जो कि मैं बताना भूल गई। और यहाँ पे मैंने अभी लगाई है मॉइस्चराइज़र। तो मॉइस्चराइज़र के बाद मैंने प्राइमर लगाया था, जो कि मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाई। और उसके बाद मैं सबसे पहले फिल करूँगी अपनी आइज़ को, सॉरी आइज़ को कंसील करूँगी। और क्योंकि मुझे सबसे पहले आई मेकअप करना है और मैं बहुत लाइट सा न्यूड सा आई मेकअप रखने वाली हूँ, क्योंकि पार्टी मेकअप में बहुत ज़्यादा हाई हैवी आई मेकअप अच्छा नहीं लगता। तो सबसे पहले मैंने अपनी आईज़ को अच्छे से कंसील कर लिया। उसके बाद मैंने यहाँ पे लगा दिया है लूज़ पाउडर। और उसके बाद यहाँ पर हम लेंगे पैलेट में से dark brown and light brown colour. तो सबसे पहले हम करेंगे लाइट ब्राउन कलर को अप्लाई। तो सर्कुलर मोशन में ब्रश को घुमाते हुए लगाना है, बिल्कुल लाइट कलर हमको लगाना है और धीरे धीरे अप्लाई करना है, क्योंकि मैं इसे ना अच्छे से ब्लेंड करते हुए अप्लाई कर रही हूँ, जो बहुत ज़्यादा हार्श लाइन मेरे जो आई मेकअप है उसमें ना दिखे। सो यहाँ पर हल्का सा आप देख सकते हैं येलो कलर आ चुका है। और इसके बाद मैं धीरे धीरे करके थोड़ा सा डार्क कलर की तरफ जाऊंगी, अपनी क्रीज लाइन की तरफ। सो यहाँ पर अब मैंने डार्क कलर लेना स्टार्ट कर दिया है, उसको भी मैं ब्लेंड करते हुए ही अप्लाई कर रही हूँ ताकि कोई भी हार्श लाइन ना रहे। और मेरी आईज़ है ना वो बहुत छोटी है, मेरे आईज़ में मेकअप करने में बहुत प्रॉब्लम होती है, क्योंकि मेरी आई लिड है उनके ऊपर क्रीज बहुत ज़्यादा आती है, इस वजह से। तो जिनकी आईज़ पर क्रीज बहुत ज़्यादा आती है उनको मेकअप करने में बहुत प्रॉब्लम होती है और उनका आई मेकअप अच्छी तरह से दिखता भी नहीं है। सो यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से ना जो लाइट सेट था वो लगा लिया। और अब हम करेंगे कट क्रीज। तो कट क्रीज के लिए ये मैंने यहाँ पे कंसीलर लिया है और आप कोई भी कंसीलर ले सकते हैं, बस उसे अब अच्छी तरह से आपको अपने आईलिड पर, हाफ आईलिड पर अप्लाई करना है, इनर कॉर्नर से हाफ आईलिड तक, आउटर कॉर्नर पे नहीं जाना है। सो बस अच्छी तरह से मैं इसे ना दोनों आंखों को अच्छी तरह से कट क्रीज कर लूँगी दोनों आंखों पे। और उसके बाद इसे अच्छे से ब्लेंड करना है, क्योंकि अगर ब्लेंड नहीं करेंगे तो आपका जो आई शेडो है वो अच्छे से अप्लाई नहीं हो पाएगा। साथ ही मैंने लूज पाउडर से उसे फिल भी कर लिया था ताकि वो अच्छे से लॉक हो जाए। और उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है गोल्डन सिमरी कलर, उसे मैं फिंगर से अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि जो सिमरी कलर होते हैं ना वो ब्रश में इतनी अच्छे से अप्लाई नहीं हो पाते। सो यहाँ पे मैंने सिमरी गोल्डन कलर को अप्लाई किया है जहाँ मैंने कट क्रीज बनाई थी वहाँ पर। और उसके बाद है ना हम फिर से अच्छी तरह से अपने आई मेकअप को सेट करेंगे। जो भी हमने आई शेडो लगाए थे उनको अच्छी तरह से फिर से हम एक बार अप्लाई कर लेंगे, क्योंकि जब भी हम है ना बाकी के कलर लगाते हैं तो थोड़ा सा जो हमारे कलर है ना वो फेड हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, बस मुझे बिल्कुल लाइट मेकअप रखना था आँखों का और ये जब पूरी तरह से फिनिश हो जाएगा तो बहुत ही अच्छा लुक आँखों का आने वाला था। और बस यहाँ पे मैंने ब्रश से अच्छी तरह से ना इनर कॉर्नर और आउटर कॉर्नर पे हल्का सा मैंने यहाँ पर पर्पल, डार्क पर्पल कलर को अप्लाई किया है, वो भी अच्छे से ब्लेंड करते हुए ताकि कोई हार्श लाइन वगैरह ना रहे। और इसके बाद यहाँ पर मैं लगाऊंगी आई लाइनर। तो लाइनर आप अपनी पसंद का कोई भी ले सकते हैं। और मैंने बहुत ही छोटी सी विंग लाइनर क्रिएट की है और बहुत ही पतली मैंने अपनी आई लाइनर को रखा है। तो पता है गाइज़, मेरी तबीयत बहुत दिनों से ख़राब थी तो मेरे हाथों से ना लाइनर नहीं लग रही थी, मेरे हाथ कांप रहे थे क्योंकि मैं पिछले आठ दस दिनों से बहुत बीमार थी। सो, इसी वजह से ये चीज़ मेरे साथ हो रही थी। सो, मैंने सोचा आप लोगों के साथ में शेयर भी कर देती हूँ। सो, यहाँ पर है ना, अभी मैंने अपने जो स्किन टोन है उसको इवन करने के लिए जो ऑरेंज कलर करेक्टर होता है अभी वो अप्लाई किया है। जहाँ जहाँ मेरे फेस पे अनइवन स्किन है उसको हम करेंगे एकदम इवन करेंगे और ब्रश की हेल्प से अच्छी तरह से पहले मैं अपने फेस पे अप्लाई करूँगी जहाँ जहाँ मुझे नीड है बस वहीं वहीं पे। और उसके बाद मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको अच्छी तरह से दबाते हुए ब्लेंड करूँगी। इसे ना रब नहीं करना होता है, इसे दबाते हुए ब्लेंड करना होता है, नहीं तो फिर ये अपनी जगह से हट जाएगा और फिर आपका जो मेकअप है वो ग्रे हो जाएगा एंड केकी भी हो जाएगा। तो अगर आपका मेकअप ग्रे होता है तो आप इस चीज़ का ख्याल रखें कि आप जब भी किसी भी कलर कैरेक्टर को यूज़ करें उसे अच्छे से ब्लेंड कर लें और उसके बाद ही आप कोई भी फाउंडेशन अप्लाई करें और फाउंडेशन भी आपकी स्किन टोन से मैच करता हुआ ही होना चाहिए। अगर आप ज़्यादा वाइट फाउंडेशन भी अप्लाई कर देंगे तो भी आपका जो मेकअप है वो ग्रे हो जाएगा, क्योंकि स्किन टोन से मैच फाउंडेशन ही आपको हमेशा लगाना चाहिए। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो फाउंडेशन है वो मेरी स्किन टोन से बिल्कुल मैच करता है। जब अप्लाई करेंगे तब आपको थोड़ा सा कैमरे की वजह से लग रहा है कि ये वाइट है, अदरवाइज़ ये बिल्कुल मेरी स्किन टोन से मैच करता हुआ फाउंडेशन है। सो, यहाँ पर मैंने ब्रश की हेल्प से फाउंडेशन को अप्लाई भी किया है और इसी के साथ साथ मैं इसको अच्छे से पहले ब्लेंड भी कर लूँगी। उसके बाद मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से भी इसको अच्छी तरह से ब्लेंड करूँगी, क्योंकि जब हम ब्यूटी ब्लेंडर से इसे ब्लेंड करते हैं ना तो बहुत ही अच्छे से आपका जो फाउंडेशन है वो आपकी स्किन में ब्लेंड हो जाता है। और यही वजह है कि आपका जो मेकअप है ना बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस लगता है, बहुत ज़्यादा शाइनी लगता है। आपके मेकअप में ना बहुत ज़्यादा एक चमक सी आती है, नहीं तो फिर आपका मेकअप है ना वो केकी हो जाता है, आपके मेकअप में लाइन वगैरह आ जाती हैं। सो, आप देख रहे हैं कि मैंने इसे ब्रश से अप्लाई किया और उसके बाद अभी गर्दन पे मुझे लगाना बाकी है, थोड़ा सा कम पड़ा है तो मैं प्रोडक्ट और लूँगी। उसके बाद अपने गर्दन पे और फेस में जहाँ जहाँ अभी रह गया है वहाँ पर इसे ब्रश से फिर से अप्लाई कर लूँगी और एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लूँगी।
फाउंडेशन को अच्छे से ब्लेंड करने के बाद मैं ना हाईलाइट करूँगी अपने फेस के कुछ एरिए को, जैसे कि अंडर आई और फॉरहेड को और अपने लिप के अराउंड जहाँ पर मुझे थोड़ी सी डार्कनेस दिख रही है वहाँ पर मैं इसे अप्लाई करूँगी। और बहुत ज़्यादा भर भर के प्रोडक्ट नहीं लगाना है, जितने मुझे नीड है बस उतना ही मैं प्रोडक्ट अप्लाई करूँगी। और यहाँ पर मैंने शायद एले गर्ल का कंसीलर यूज़ किया है और ये मेरी स्किन टोन से एक शेड लाइटर है, क्यों तभी उसी के बाद ही ये अच्छे से आपकी स्किन को ना कंसील करेगा। सो, यहाँ पे अच्छे से अच्छी तरह से मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसको ब्लेंड कर लूँगी। और अभी मैंने अपने फेस पे कोई भी पाउडरी चीज़ को अप्लाई नहीं किया है, जैसे कि लूज लूज़ पाउडर या फिर कॉम्पैक्ट पाउडर मैंने कुछ भी अप्लाई नहीं किया है। मैं सारी चीज़ें मैं लूज़ पाउडर वगैरह बाद में अप्लाई करूँगी, जब मैं कंसीलर वगैरह सबको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेती हूँ उसके बाद। सो, बहुत ही अच्छी तरीके से और ब्लेंड करना है। मैंने यहाँ पर वीडियो की स्पीड बढ़ा दी थी, अदरवाइज़ आपको बहुत आराम से करना होता है। और उसके बाद यहाँ पर मैं अपने अंडर आई पे और जहाँ पर मैंने हाइलाइटर यूज़ किया है वहाँ पर, सॉरी हाइलाइटर नहीं, कंसीलर यूज़ किया है वहाँ वहाँ पर मैं लूज़ पाउडर अप्लाई कर दूँगी, ताकि मेरा जो कंसीलर है वो अच्छी तरह से लॉक हो जाए, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा स्वेटिंग आती है। अभी इतनी गर्मियाँ नहीं है फिर भी मेरे फेस पर बहुत ज़्यादा स्वेट आ जाता है इस वजह से। और उसके बाद हम सारे लूज़ पाउडर को अच्छे से डस्ट आउट कर देंगे। और यहाँ पर अभी मैं
अपनी चिक बोन्स के पास करूँगी कॉन्टोरिंग और अपने ब्रिज ऑफ the nose पे मुझे कॉन्टोरिंग करनी है, यानी ब्रिज ऑफ the nose नहीं, अपनी नोज़ की कॉन्टोरिंग करनी है। और जो लाइन पे भी मैं थोड़ी सी कॉन्टोरिंग करूँगी, क्योंकि मेरी नाक है ना बहुत मोटी है, जिसे मुझे पतला दिखाना ही पड़ता है, क्योंकि मेरे फेस पर मुझे मेरी नाक बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो इसी वजह से है ना मैं हमेशा अपनी नाक को पतला करने के लिए कॉन्टोरिंग यूज़ करती हूँ। सो मैंने यहाँ पे अभी क्रीम कॉन्टोर यूज़ किया है, तो इसको अच्छी तरह से पहले ब्लेंड कर लेंगे। उसके बाद है ना हम ब्रॉन्जर से इसे सेट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने जॉ लाइन पे, फोरहेड पे भी थोड़ी सी कॉन्टोरिंग की है। हालांकि मेरा फेस, मेरा जो हेड है ना वो इतना ज़्यादा बड़ा नहीं दिखता फोरहेड, फिर भी मैंने थोड़ी सी कॉन्टोरिंग की है। उसी के साथ इसको ब्रश से मैं अच्छी तरह से ब्लेंड कर लूँगी। और उसके बाद यहाँ पे मैंने लगा लिया है ब्लश। तो ये बहुत ही light pink and peachy colour का ब्लश था, जो कि बहुत ही नेचुरल लुक दे रहा था। और जब मेकअप होगा ना उसके बाद आप देखना फाइनल रिजल्ट इतना फॉल बहुत ही अच्छा लगा था, मुझे तो बहुत अच्छा लगा था।
ऐसा था कि आप कहीं भी पार्टी में जा रहे हैं तो ऐसा मेकअप करके जा सकते हैं। उसके बाद है ना यहाँ पर हम हाईलाइट करेंगे अपने फेस को। सो यहाँ पर मैंने हाइलाइटर यूज़ किया है। मैंने थोड़ा सा गोल्डन शेड और थोड़ा सा सिल्वर दोनों को मिक्स करके यूज़ किया है। उसके बाद है ना हम अपनी आँखों के अपने वाटर लाइन पे ना मैं मैंने यहाँ पर जो आई शेडो यूज़ किया था मैंने अपनी आँखों पे, जैसे कि मैंने यूज़ किया था पर्पल एंड गोल्डन कलर तो उसी को मैं ना पेंसिल ब्रश की हेल्प से अच्छी तरह से स्मच करते हुए लगा रही हूँ। और मुझे एक प्रॉब्लम होती है जब भी मैं अपनी आँखों में काजल अप्लाई करूँ या फिर अपनी वाटर लाइन पे कोई भी आई शेडो वगैरह अप्लाई करूँ तो मेरी आँखों में आँसू आने लगते हैं। ये मेरी बहुत बड़ी कमी है। आपको दिख रहा होगा मेरी आँखें हल्की हल्की सी रेड रेड हो चुकी हैं। और यहाँ पर मैं आँख के इनर यानी इनर कॉर्नर की तरफ़ मैं लगा रही हूँ वाइट कलर का हाइलाइटर। इससे आँखें थोड़ी सी बड़ी दिखती है क्योंकि मेरी आँखें बहुत ज़्यादा छोटी हैं। सो मुझे अपनी आँखों को बड़े दिखाने के लिए हाईलाइट यूज़ करना ही पड़ता है। और उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है कॉम्पैक्ट पाउडर, जिससे मैं अच्छी तरह से अपने पूरे मेकअप को सेट कर दूँगी। और जब भी हम कोई भी पाउडरी चीज़ अपने फेस पे यूज़ करते हैं, like contour, like compact powder या फिर लूज़ पाउडर, तो थोड़ा सा अपने मेकअप को हमें फिर से टचअप देना पड़ता है। और यहाँ पर अभी मैं यूज़ कर रही हूँ फेक लेसेस, जिनको लगाने के बाद मेरी आँखों में आँसू बंद ही नहीं हुए और मुझे वीडियो भी रोकनी पड़ी थी। पंद्रह बीस मिनट के बाद फिर जब मेरी आँखें सही हुई तब मैंने वीडियो फिर से शूट की थी। सो, यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से फेक लेसेस को अप्लाई कर लिया है और यहाँ पर मैं लगा रही हूँ डार्क पिंक कलर की लिपस्टिक। और उसके बाद इसको मैं थोड़ा सा लाइट करने के लिए लाइट पिंक कलर की लिपस्टिक बीच में अप्लाई करूँगी, तो उससे क्या है जो लिपस्टिक का शेड है ना वो बहुत ही अच्छा आता अच्छा आता है। आप भी इस तरह से ट्राई करना, डबल लिपस्टिक डबल कलर की लिपस्टिक लगाना, आपके लिप्स बहुत ही अच्छे लगेंगे। और मैंने अपने ड्रेस के मैचिंग मेकअप किया था, जैसा मेरा ड्रेस था, जिस तरह की मेरी एक्चुअली साड़ी थी उस तरह का मेरा मेकअप था। तो यहाँ पर मेरे मैंने ड्रेस कर लिया है चेंज और मैं इयरिंग वगैरह पहन लूँगी। वाइट काजल मैंने अप्लाई किया है क्योंकि ब्लैक काजल मेरी आंखों में रुकता ही नहीं है, मुझे इतने ज़्यादा आंसू आते हैं। और बस उसके बाद हम सेटिंग स्प्रे लगाएंगे, अपने मेकअप को सेट करेंगे। तो अब देखिए मेरा ये फाइनल लुक, और अब आप बताइएगा कि मेरा मेकअप आपको कैसा लगा, क्योंकि मुझे मेरा मेकअप बहुत अच्छा लगा था। आप इजीली किसी भी पार्टी में या फिर शादी फंक्शन में इस तरह का मेकअप करके जा सकते हैं। सो अगर आपको मेरा मेकअप अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और अब अपने चैनल पर मैं इसी तरह मेकअप की वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आती रहूँगी। सो, अगर आपको भी पार्टी में जाने से डर लगता है कि हम बिना मेकअप के पार्टी में कैसे जाएं, तो इस तरह का इजी मेकअप आप घर पे कर सकते हैं। तो मुझे ये मेकअप बहुत अच्छा लगा, आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। और यहाँ पर मैंने अपनी आईज़ को बहुत ही ज़्यादा सिंपल रखी है, बहुत ही ज़्यादा बोल्ड आई मेकअप मैंने नहीं किया है और इसी वजह से मैंने अपने लिप्स को थोड़ा सा बोल्ड रखने की कोशिश की है। तो आशा करती हूँ आपको मेरा ये मेकअप वीडियो अच्छा लगा होगा। तो इसी के साथ हम वीडियो को करते हैं एंड, बाय बाय।